कि अभी आपने देखा होगा एक जो हर्याने की एक महिला थी उसने जाती को लेकर एक गानक आया तो उसके लिए इन्होंने बर्पूर्ट और अपने साथ योसाइद उस पर केस लागू करवाया है कि हम इस तरीकी बात नहीं सुनें सत्पली आज आप दलिफ सरोज को लेकर यहां पर एक धना परदसन कर रहे थे तो उसका क्या एक ताथ पर जो इस तरीके मुसलिम और दलिफ जो आक्रमण हो रहे हैं दलित समाज और मुसलिम समाज को ऐसा बना करके रख दिया कि इस देश का नागरिक दलित और मुसलिम है यह नहीं मुसल्मानों को तो सरयाम कहा जाता है कि वो आतंकवादी है और दलितों को देश का गदार कहा जाता है दलीतों को गुलाम बनाने की रखने की कोशिस की जाती है अगर दलीत पढ़ता है आगे बढ़ता है तो उसके बाद उनके उपर हमले किये जाते हैं उनकी हत्याएं की जाती है दलीप सरोज इलाबाद में जो एक गरीब परिवार का लड़का इलाबाद में LLB की पढ़ाई कर रहा था उसके बाद उसकी हत्या मात्र इस वजह से कर दी गई कि जरासा पैर टच हो गया था उस वैक्ती के साथ जाती का पता चला तो इसके बाद उसे जान से मार दिया गया और बहरेमी से ही मारा गया उसको उसकी डेड बोडी तक भी उस पर भी वार किये गई तो आप देख सकते हैं देश के अंदर हालात क्या है अगर देश में परधान मंत्री मोदी जी है तो परधान मंत्री मोदी जी को RSS ने परधान मंत्री के पदपर सरकार ने निक्त नी किया मंत्री मंदल ने परदान मंत्री मोधी को न्युक्त नहीं किया मोधी को अगर न्युक्त किया है तो RSS ने न्युक्त किया है दलीतों को और मुसल्मानों को छिन बिन करने के लिए उनका कतले आम मचाने के लिए इसके अलवा जो योगी आदितेनाथ जी है यह योगी रोगी भोगी की सरकार है माननीय मुख्यमंत्री योगी अधितेनाथ जी के राज में दलितों पर मुसल्मानों पर लगातार हमले हो रहे हैं लगातार कतले आम मचाये जा रहे हैं लोगों को मारा जा रहा है, बीटा जा रहा है, कुचला जा रहा है इसको रोकने का इलाज सबसे बड़ा बाबा साब डॉक्टर भीमराव अम्मेड करजी ने हमें दे दिया है वो इलाज है देश के अंदर इन मनुवादियों को इन भगवा आतंकवादियों को दफन करना पड़ेगा वोट की ताकत से जब हमारे पास वोट की ताकत है तो क्योंना हम लोग अपनी सरकार तयार करे जो सबी को साथ ले करके चले भारत एक धरम निरपेक सराज है हर धर्म को आगे रखे और हर धर्म की पालना हर वेक्ति करे धर्म के नाम पर आतंकवाद नहीं होना चाहिए राजनेती नहीं होनी चाहिए जैसा ये लोग कर रहे है सत्पाल जी अभी जब चुनाव होता है तो लोग कहते हैं कि मशीनों में घड़ वड़ा है कि अब 2019 का चुनाव आ रहा है तो आप लोग उसके वेलेट पेपर से कैसे कराने के इच्छुग रहेंगे वेलेट पेपर से चुनाव होने चाहिए और मैं आपके चैनल के माध्यम से भी काईदा कह देता हूं और जितने भी लोग इसको देखें और शेर जरूर कीजिएगा क्योंकि मैं इस बात को अवश्य कह देता हूं कि अगर बैलेट पेपर से इस सरकार ने चुनाव नहीं कराएं तो हम इवियम का विरोध करेंगे और अपने अपने बूथों पर हम लोगों ने टीमें अपनी तयार कर ली है हम हर बूथ के ऊपर हम इवियम मसीन जाने नहीं देंगे अगर बैलेट पेपर से चुनाव नहीं कराएं गए तो धन्यवाद आपते नवाव सत्पाल तवर्जी इनकी मांग है और जो दलीत और मुस्लिमों पर इस तरीकी के जो आक्रमन हो रहे हैं अत्या चार हो रहे हैं उनको रोका जाया और रोकने का यह की तरीका है जो बाबा साहब डक्ट बिम्रा अंबिट करने जो सम्मीधान बना ना होगा केमरा मैंन को तम के साथ मनोज पल यूपी वहन से